जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, इससे पिछले वीडियो में यानी कि पॉलिटी के पार्ट टू में हम लोगों ने पिछले वीडियो में ये जाना था कि संविधान सभा पर कुछ महत्वपूर्ण लोगों ने टिप्पणी की थी और उसके बाद जो है प्रस्तावना पर कुछ महत्वपूर्ण लोगों ने टिप्पणी की थी। जैसे एन एन पालकीवाला ने बताया था कि भारतीय प्रस्तावना जो है भारतीय संविधान का परिचय पत्र है। तो इन सब बातों को हम लोगों ने जाना और उसके बाद ये भी उसके साथ साथ हम लोगों ने ये भी जाना था कि स्वतंत्रता से पहले जो है यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो अंतरिम मंत्रिमंडल था, जो कि अंतरिम मंत्रिमंडल के जितने भी सदस्य थे वो वायसराय के कार्यकारिणी परिषद के सदस्य थे। तो उस मंत्रिमंडल में किस कौन सा मंत्रालय जो है किनके पास था। और उसके बाद ये भी जाना कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद यानी कि स्वतंत्रता के बाद जो है मंत्रिमंडल गठित हुआ, यानी कि प्रथम मंत्रिमंडल जो गठित हुआ उसमें जो है कौन सा मंत्रालय यानी कौन सा विभाग जो है किसके पास था। तो ये सारी बातों को जो है हम लोगों ने पिछले वीडियो में कवर किया। और इस वीडियो में जो है मित्रों हम लोग संघ और उसका राज्य क्षेत्र यानी कि अब हम लोग भारतीय संविधान के अनुच्छेद को पढ़ेंगे, जो कि टोटल जो है तीन सौ पंचानवे मूल अनुच्छेद जो है तीन सौ पंचानवे थी और बाईस बाईस भाग थे और उसके साथ जो है आठ अनुसूचियाँ थी। लेकिन वर्तमान में बात करें तो पूरे जो है चार सौ पैंसठ अनुच्छेद यानी कि मूल अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे ही है, उसमें से उपवर्ग यानी कि सब कैटेगरी में जो है टोटल चार सौ पैंसठ हो जाते हैं। जबकि भाग की बात करें तो मूल भाग जो है अभी के डेट में बाईस ही है, लेकिन टोटल जो है सब कैटेगरी करके पच्चीस हो जाते हैं। तो अब जो है वर्तमान में भाग पच्चीस हैं। उसके बाद बात करें अनुसूचियाँ की तो मूल जो है अनुसूचियाँ आठ ही थी, लेकिन वर्तमान में जो है भारतीय संविधान में अनुसूचियाँ जो है वो बारह है। तो इस वीडियो में जो है हम लोग कवर करेंगे संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में। और संघ और उसके राज्य क्षेत्र में यह जो है संविधान का पार्ट वन होगा, यानी कि भाग एक होगा, जिसमें संघ और उसके राज्य के क्षेत्र के बारे में वर्णन किया गया है। और अनुच्छेद एक से लेकर चार तक जो है हम लोग संघ और राज्य क्षेत्र के बारे में कवर करेंगे। तो चलिए बिना समय के बाद जो है शुरू करते हैं वीडियो। संविधान के भाग एक को देखेंगे और भाग एक में जो है वो संघ व राज्य क्षेत्र के बारे में वर्णन किया गया है और इसमें जो अनुच्छेद सम्मिलित है वो एक से चार तक के अनुच्छेद सम्मिलित है और इसमें आर्टिकल जो है एक से चार तक के सम्मिलित हैं। उसके बाद फिर भाग दो आते हैं। भाग दो में नागरिकता है जो कि अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक के अनुच्छेद सम्मिलित है। और भाग तीन की बात करें तो भाग तीन में जो है हमारा मूल अधिकार है जो कि अनुच्छेद बारह से लेकर यानी कि अनुच्छेद ट्वेल्व से लेकर छत्तीस तक के हैं, यानी कि बारह से लेकर छत्तीस तक के हैं। तो इस प्रकार जो है हम धीरे धीरे अलग पार्ट में सभी बातों को कवर करते जाएंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं ये संविधान के भाग एक की बात करते हैं। और टोटल भाग जो है अभी सब कैटेगरी होके पच्चीस है, तो उसमें से भाग एक जो है जिसमें संघ और राज्य क्षेत्र का वर्णन है और जि, जिसमें आर्टिकल जो कवर करता है भाग एक में वो एक से चार तक के कवर करता है। और आर्टिकल एक में बात करें मित्रों तो ये जो है आर्टिकल एक में बताया गया है कि संविधान के जो है इसमें आर्टिकल एक में जो है बताया गया है कि इंडिया अर्थात भारत जो है राज्यों का जो है एक यूनियन होगा। तो ये बात जो है भारतीय संविधान के आर्टिकल एक के क्लॉज एक में बताया गया है कि भारत जो है, भारत जो है यानी कि इंडिया, भारत राज्यों का एक क्या होगा, संघ होगा, यानी कि यूनियन की बात कही गई है संविधान में। तो ये भी जो है कभी ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बन के आ जाते हैं। तो भारत के जो है यूनियन होने की बात जो है भारतीय संविधान के आर्टिकल एक के एक क्लॉज एक में कही गई है। और अगले अनुच्छेद आर्टिकल दो की बात करें तो आर्टिकल दो में जो है किसी नए राज्य के प्रवेश और गठन की चर्चा की गई है। और हमारे देश में जो है कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है, ये जो है भारतीय संविधान की पहली अनुसूची में दी गई है, जिसमें जो है अभी फ़िलहाल जो है जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन होने के उपरांत जो है अभी वर्तमान में जो अट्ठाईस राज्य हैं और नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो ये जो है आपको ध्यान रखने हैं। ये जो है भारतीय संविधान के पहली अनुसूची में जो है राज्य और उसके क्षेत्र के बारे में काफ़ी विस्तृत से वर्णन किया गया है। तो आर्टिकल दो में जो है मित्रों कहा गया है किसी राज्य के प्रवेश या गठन के बारे में। आर्टिकल तीन की बात की जाए तो आर्टिकल तीन में जो है आर्टिकल तीन में जो है कहा गया है कि संसद को जो है नए राज्य का निर्माण करने का, वर्तमान राज्य के क्षेत्र उसकी सीमा या नाम में परिवर्तन करने का जो है शक्ति किसको प्राप्त है, ये ये जो है संसद को इसकी शक्ति प्राप्त है। और इसके प्रयोजन हेतु जो है राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना संसद के किसी भी सदन में कोई भी विधेयक पेश नहीं किया जा सकता। यानी कि अगर किसी राज्य के निर्माण, सीमा इन सब में परिवर्तन की बात हो तो इसके लिए जो है सबसे पहले राष्ट्रपति की सिफारिश जो है आवश्यक है। यानी कि राष्ट्रपति जो है यहाँ पे मैंडेटरी है, राष्ट्रपति बिना राष्ट्रपति के सिफारिश के जो है यह यह पेश नहीं किया जा सकता। तो ये भी जो है इसको ध्यान रखना है। तो ये बात जो है भारतीय संविधान के आर्टिकल तीन में कही गई है, यानी कि अनुच्छेद तीन में कही गई है। बात करें अनुच्छेद चार में, तो अनुच्छेद चार में दिया गया है कि अनुच्छेद दो और तीन में जो प्रावधान दिए गए हैं वो जो है प्रावधान जो है ये तीन सौ अड़सठ के, माने कि तीन सौ अड़सठ में क्या दिया गया है, भारतीय संविधान के संशोधन की बात कही गई। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में जो भारतीय संविधान के संशोधन की बात कही गई है, तो आर्टिकल चार में कहा गया है कि दो और तीन के अधीन जो भी कार्य होंगे ये जो है भारतीय संविधान संशोधन विधेयक के अधीन नहीं होंगे, यानी कि इसमें जो है संशोधन विधेयक जो है अप्लाई नहीं होगा। यानी कि अनुच्छेद दो में कहा गया है कि नए राज्य का निर्माण, सीमा क्षेत्र, नाम में परिवर्तन। अनुच्छेद तीन में कहा गया है कि हाँ, नाम और सीमा क्षेत्र में परिवर्तन, ये इसका जो है पावर किसको प्राप्त है, संसद को। और उसके बाद जो है ये अनुच्छेद चार में कहा गया है कि आर्टिकल दो और तीन के तहत जो है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जो है संविधान संशोधन जो है आर्टिकल दो तीन में होगा, तो इसको नहीं माना जाएगा। तो ये बात जो है ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें एक अन्य तथ्य की तो बेरूबारी बेरूबारी संघ जो है, बेरूबारी संघ के मामले में जो है सुप्रीम कोर्ट ने विचार किया थी, विचार व्यक्त किया था कि संविधान संशोधन के द्वारा ही जो है कोई राज्य किसी दूसरे राष्ट्र को सौंपा जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए बात किए तो नौवें संविधान संशोधन द्वारा जो है बेरूबारी राज्य क्षेत्र पाकिस्तान को सौंपा गया। कौन से संविधान संशोधन द्वारा? नौवें संविधान संशोधन द्वारा जो है बेरूबारी राज्य किसको सौंपा गया? पाकिस्तान को सौंपा गया। और उसके बाद सौवें संविधान संशोधन की बात करें तो सौवें संविधान संशोधन द्वारा भी जो है कुछ क्षेत्र बांग्लादेश को सौंपा गया है। तो साथ में ये भी जो है <clears throat> ध्यान रखना है। उसके बाद बात की जाए अगले पॉइंट की तो अगला पॉइंट जो है राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित आयोग और समिति की बात हो रही है। राज्य के पुनर्गठन और से संबंधित जो है आयोग और समिति की बात हो रही है। तो फ्रेंड्स, राज्यों के पुनर्गठन और आयोग समय समिति की बात हो रही है तो इसमें बात करें तो सबसे पहले जो है 1948 में सर एस के धर की अध्यक्षता में जो है एक समिति गठित की गई थी। कब गठित की गई थी? 1948 में राज्य पुनर्गठन के लिए। तो इस भाषा तो इन्होंने जो है, इन्होंने जो सिफारिश की उसमें कहा गया कि जो है राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर नहीं किया जाए, राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर नहीं किया जाए। फिर दूसरी कमेटी जो है 1948 में ही जेवीपी कमेटी जिसको कहते हैं, यानी कि जवाहर वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया, ये तीन आदमी इसमें शामिल थे जिसको जेवीपी समिति कहते हैं, यानी कि जवाहरलाल नेहरू और वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। तो ये समिति भी जो है इन्होंने सिफारिश की जो राज्यों का पुनर्गठन जो है भाषा के आधार पे नहीं किया जाए और भाषा के आधार पे नहीं किया जाए। तो इसमें जो है इस जब ये जेवीपी कमेटी बना था उसी समय जो है इसके विरोध में जो है पोटाभी श्री राम लालू जो कि आंध्र प्रदेश के थे, ये जो है छप्पन बरस के थे, इनका जो है निधन हो गया। इसी के माने छप्पन सॉरी छप्पन दिन के बाद जो है इनका निधन हो गया किसी के भूख हड़ताल से, यानी कि ये जो है इनका जो है आमरण अनशन किया इन्होंने पोटा अथी पोट्टी श्री रामलू जी ने, और इन इसके परिणाम स्वरूप जो है छप्पन दिन के बाद जो है इनका निधन हो गया। और इस घटना से मजबूर होकर जो है सरकार को मद्रास से जो है तेलुगु भाषी क्षेत्र को पृथक किया गया और आंध्र प्रदेश का निर्माण जो है अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में करना पड़ा। मजबूर होकर जो है मद्रास से तेलुगु भाषी क्षेत्र को पृथक करके एक आंध्र प्रदेश का निर्माण किया गया। कब? अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में। तो आंध्र प्रदेश जो है कह सकते हैं कि भारतीय राज्य क्षेत्र का जो है राज्य पुनर्गठन से पहला जो है राज्य बना। उसके बाद बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरपन में फिर एक समिति गठित हुई और उन्नीस सौ तिरपन में समिति जो गठित हुई उसमें तीन सदस्य सदस्य थे। एक थे फजल अली, दूसरा थे के एम पनिकर और तीसरा थे हृदयनाथ कुंजरू। तो ये तीन सदस्य जो है उन्नीस सौ तिरपन वाले समिति में शामिल थे और इसमें जो अध्यक्षता कर रहे थे इस समिति के उनका नाम था फजल अली और फजल अली की अध्यक्षता में जो है यह समिति गठित थी। और इसके बाद बात करें तो इनकी अनुशंसा यानी कि इनकी जो सिफारिश थी इसके आधार पर जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इनकी ये ये उन्नीस सौ तिरपन वाले समिति के आधार पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश का राज्य पुनर्गठन आयोग से गठन किया गया। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को चौदह गो राज्य और छः गो केंद्र शासित प्रदेश, ये उन्नीस सौ तिरपन के कमेटी के सिफारिश के आधार पर किया गया। उसके बाद बात करें तो बम्बई पुनर्गठन अधिनियम, तो बम्बई पुनर्गठन अधिनियम जो है ये उन्नीस सौ आठ साठ में आया और इसके द्वारा जो है द्विभाषी राज्य यानी कि बम्बई, बम्बई को महाराष्ट्र यानी कि मराठी भाषी को महाराष्ट्र बना दिया गया, बम्बे को दो भाग में बांटा गया। और इसमें जो है पहले जो है जो बम्बे थे, बम्बे ही था सिर्फ, माने एकलौता राज्य था जो कि उस चौदह और छः वाले राज्य में शामिल था। अब जो है बम्बे को सिर्फ बम्बे को दो भाग में बांट दिया, जो लोग मराठी बोलते थे तो उसको जो है महाराष्ट्र बना दिया गया और जो लोग जो है गुजराती बोलते थे तो उसको गुजरात बना दिया गया। तो ये जो है ये काम जो है बम्बई पुनर्गठन अधिनियम 1960 द्वारा यानी 1960 ईस्वी में किया गया। उसके बाद बात की जाए तो दसवें संविधान संशोधन 1961 द्वारा, दसवें संविधान संशोधन 1961 द्वारा जो है दादर नगर हवेली को जो है यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया। किसके द्वारा दिया गया? दसवें संविधान संशोधन द्वारा जो है दादर नगर हवेली को यूनियन टेरिटरीज का दर्जा दिया गया। उसके बाद बात करें तो हाँ, इसमें जो है, इसमें जो है उन्नीस सौ चौवन से ही जो है ये पुर्तगाली शासन ने जो है इन्हें सौंप दिया था उन्नीस सौ चौवन में दादर नगर हवेली को। तो उन्नीस सौ इकसठ में जो है इसको अब केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। ठीक है मित्रों, आगे बात करें तो बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ और ये बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ की बात करें तो इसके द्वारा जो है गोवा, दमन दीव, गोवा, दमन दीव और उसके बाद बात करें गोवा दमन दीव को जो है संघ शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया गया, यानी कि यूनियन टेरिटरीज का इसको अब दर्जा दिया गया बारहवें उन्नीस सौ बासठ द्वारा, यानी बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ द्वारा जो है इसको यूनियन टेरिटरीज का दर्जा दर्जा दिया गया। उसके बाद उसके बाद पुलिकट, तो फ्रेंड्स बात करें गोवा की, तो गोवा जो है ये जो है पुलिस कार्रवाई द्वारा जो है उन्नीस सौ इकसठ में जो है इस पर कब्जा किया गया था पूरा गोवा को, और इसको जो है बारहवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा अधिनियम द्वारा जो है उन्नीस सौ बासठ में इसको यूनियन टेरिटरीज का दर्जा दे दिया गया। उसके बाद फिर उन्नीस सौ सतासी में जाके जो है गोवा को पच्चीसवां राज्य के स्वतंत्र राज्य का दर्जा मिल गया। अब यूनियन टेरिटरी से ये राज्य बन गया और ये जो है देश का जो है हमारे देश भारत का जो है पच्चीसवां राज्य बना। कब? उन्नीस सौ सतासी में। उसके बाद बात की जाए तो उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस द्वारा जो फ्रांस ने जो <clears throat> दिया था पुदुचेरी को, तो फ्रांस ने हस्तांतरित किया था भारत सरकार को पुदुचेरी। ये जो है <clears throat> जो कि उन्नीस सौ बासठ तक जो है ये अधिगृहित क्षेत्र के रूप में रहा। उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार को हस्तांतरित किया गया, लेकिन <clears throat> उन्नीस सौ बासठ तक जो है अधि अधिग्रहित क्षेत्र के रूप में रहा। लेकिन बात की जाए तो चौदहवें संविधान संशोधन द्वारा जो है इसको यूनियन टेरिटरीज का दर्जा दे दिया गया। क्या क्या में संविधान संशोधन द्वारा? चौदहवें संविधान संशोधन द्वारा जो है इसको यूनियन टेरिटरीज का दर्जा दे दिया गया। उसके बाद बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरसठ में <clears throat> असम पहाड़ी असम पहाड़ी नागा पहाड़ी और असम पहाड़ी के अथी तुएनसांग क्षेत्र को मिलाकर जो है कब? उन्नीस में असम पहाड़ी और नागा पहाड़ी के ये तुएनसांग क्षेत्र था, इस दोनों को मिलाकर जो है एक राज्य बनाया गया जिसका नाम नागालैंड था और ये जो है हमारे भारत का सोलहवां राज्य बना। क्या राज्य बना? सोलहवां राज्य जो है बना दिया गया। तो उन्नीस में नागा पहाड़ी और असम असम के बाहर के तुएनसांग क्षेत्र को मिलाकर सोलहवें राज्य के रूप में किसका निर्माण किया गया? नागालैंड का निर्माण किया गया। तो मित्रों उन्नीस के बाद उन्नीस सौ छियासठ में जो है पंजाब को, यानी पंजाब को जो है दो भागों में बांटा गया उन्नीस सौ छियासठ में, और एक भाग जो है हरियाणा बन गया, जो कि सत्रहवां भारत का सत्रहवां राज्य बना हरियाणा, कहमा सत्रहवां राज्य बना, और दूसरा भाग जो है चंडीगढ़ बना, जिसको यूनियन टेरिटरीज का जो है दर्जा दे दिया गया। फिर बात करें उन्नीस सौ इकहत्तर की, तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जो है हिमाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरीज, यूनियन टेरिटरी से जो है अब इस पहाड़ी क्षेत्र को जो है पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया, और ये जो है हमारा, हमारे देश का जो है अठारहवां राज्य बना कौन? हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश को जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनियन टेरिटरी से जो है पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। फिर उन्नीस सौ बहत्तर में बात की जाए तो उन्नीस सौ बहत्तर में जो है मित्रों दो गो केंद्र शासित प्रदेश था, एक मणिपुर, मणिपुर को उन्नीसवां राज्य और त्रिपुरा को बीसवां राज्य। मणिपुर जो है उन्नीसवां और त्रिपुरा को जो है बीसवां राज्य, और मेघालय को जो है इक्कीसवां राज्य के रूप में जो है दर्जा दिया गया। मेघालय को किस, किस राज्य के रूप में दर्जा दिया गया? इक्कीसवां राज्य के रूप में। तो इस प्रकार आप फ्रेंड्स समझ सकते हैं कि उन्नीस सौ बहत्तर में जो है तीन राज्य बनाए गए, मणि, मणिपुर उन्नीसवां, त्रिपुरा बीसवां और मेघालय जो है इक्कीसवां राज्य बना। तो आप इसे ध्यान रख सकते हैं और एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद पैंतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर, पैंतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर की बात की जाए तो इसके द्वारा जो है सिक्किम को जो है एक सह राज्य का दर्जा दिया गया। क्या मैं पैंतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर द्वारा जो है इसको एक सह राज्य का दर्जा दिया गया और वहाँ की जनता द्वारा जो है चोग्याल शासन था तो उसको समाप्त जब कर दिया वहाँ की जनता ने, तो समाप्त करने के पश्चात जो है जनता की इच्छा अनुरूप भारत सरकार ने जो वहाँ छत्तीसवें संविधान संशोधन यानी कि चोग्याल शासन को वहाँ पर समाप्त कर दिया गया और उसके बाद जो है भारत, भारत सरकार ने छत्तीसवें संविधान उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचहत्तर द्वारा जो है इसको सिक्किम को बाईसवां राज्य का दर्जा दिया गया। क्या में राज्य का दर्जा दिया गया? तो ध्यान रखा है सिक्किम को जो है चोग्याल शासन के समाप्ति उपरांत जो है जनमत की इच्छा के अनुरूप जो है पचहत्तर में जो है छत्तीसवें संशोधन पचहत्तर द्वारा जो है बाईसवां राज्य का दर्जा सिक्किम को बना दिया गया। ठीक है मित्रों, और सिक्किम के प्रशासन के लिए जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर च में जो है विशेष प्रावधान की भी व्यवस्था की गई है। तो ये भी ध्यान रखना है। सिक्किम के लिए जो है वो 1975 में इसको बाईसवां राज्य का दर्जा मिला और उसी के साथ जो है आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर च में जो है इसको स्पेशल प्रोविजन यानी कि विशेष प्रावधान के विशेष प्रावधान भी किया गया है। कब, हाँ कहाँ, आर्टिकल एक तीन सौ इकहत्तर च में, ये जो है आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात की जाए तो उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी में जो है मिजोरम तेईसवां राज्य बना। उन्नीस सौ सतासी में जो है मिजोरम जो है तेईसवां राज्य बना। कब? उन्नीस सौ सतासी में। और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश जो है उन्नीस सौ सतासी में ही चौबीसवां राज्य बना। अरुणाचल प्रदेश चौबीसवां राज्य बना। उसके बाद 2000 में बात करें तो सन 2000 ईस्वी में जो है छत्तीसगढ़ छब्बीसवां, उत्तराखंड सत्ताईसवां और झारखंड जो है भारत का जो है अट्ठाईसवां राज्य बना। तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ जो है मध्य प्रदेश से अलग होकर भारत का छब्बीसवां राज्य बना <clears throat> एक नवंबर 2000 ईस्वी को। उसके बाद उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड जो है ये उत्तराखंड जो है उत्तराखंड की बात करें तो ये जो हमारे देश का भारत का सत्ताईसवां राज्य बना और ये उत्तर प्रदेश से अलग होकर बना। और ये, ये जो है इसका एग्जैक्ट डेट था ये 9 नवंबर 2000 ईस्वी को जो है ये अलग हुआ उत्तर प्रदेश से। उसके बाद झारखंड की बात करें तो झारखंड का जो है अलग राज्य के रूप में गठन जो है ये भारत देश के अट्ठाईसवां राज्य के रूप में इसका अलग रूप से गठन किया गया और ये जो है इसका एग्जैक्ट डेट था वो 15 नवंबर 2000 को। तो ये आपको ध्यान रखना है कि 2000 में जो है तीन राज्य गठित हुए, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, क्रम से छब्बीस, सत्तीस, सत्ताईस और अट्ठाईस। तो ये बात जो है आपको ध्यान रखने हैं। और ये जो, ये जो संशोधन अधिनियम था ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे तीन राज्य बने हैं। तो ये चौरासीवां संविधान संशोधन अधिनियम था। चौरासीवां संशोधन अधिनियम द्वारा जो है इस ये छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड को जो है नया राज्य के रूप में गठन किया गया। उसके बाद फिर अंतिम राष्ट्र जो है बना 2 जून 2014 को। तो 2 जून 2014 को जो है उनतीसवें राज्य के रूप में तेलंगाना बना। और ये तेलंगाना जो 2 जून 2014 को प्राची उनतीसवें राज्य के रूप में तेलंगाना का निर्माण हुआ, ये जो है श्री कृष्ण आयोग जो समिति जो है ये तेलंगाना राज्य से ही संबंधित है। उसके बाद जो है बात करें तो मित्रों 5 अगस्त 2019 को जो है पाँच अगस्त 2019 को जो है मित्रों जम्मू कश्मीर एक राज्य था, तो टोटल राज्य उनतीस थे। तो अब जम्मू कश्मीर को राज्य से केंद्र शासित प्रदेश में बदल दिया गया और लद्दाख और केंद्र जम्मू कश्मीर दो जो है केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। तो अब जो है अट्ठाईस राज्य और टोटल जो है नौ केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये जो है आपको ध्यान रखने हैं। ठीक है मित्रों, अब अब जो है समय के अनुसार जो है कुछ राज्य राज्य क्षेत्र ऐसे हैं जो <clears throat> उनके नाम में परिवर्तन हुए हैं, यानी कि पहले जो है उनको किसी और नाम से पुकारा जाता था, लेकिन समय के साथ जो है उसमें परिवर्तन होकर अब उनको किसी और नाम से पुकारा जाता है। तो चलिए देखते हैं कि जो पहले किस राज्य को किस नाम से जाना जाता था और वर्तमान में जो है उस राज्य को अब किस नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, नाम परिवर्तन की बात करें तो पहले क्या नाम था और बाद में क्या नाम था और कब जो है इसका चेंजिंग हुआ, ये इसका डेट दिया गया है। तो जनवरी 1950 में बात करें तो जनवरी 1950 में जो है उत्तर प्रदेश को पहले संयुक्त प्रांत कहा जाता था, जो कि जनवरी 1950 से जो है अब उत्तर प्रदेश कहा जाने लगा। उसके बाद बात करें तो नवंबर 1956 में, नवंबर 1956 में जो है मित्रों त्रावणकोर और कोचीन ये दोनों सम्मिलित रूप से थे और नवंबर 1956 के उप-, उपरांत जो है इसको केरल कहा जाने लगा। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है कि नवंबर 1956 के उपरांत जो है त्रावणकोर और कोचीन जो कि दोनों संयुक्त रूप से थे उसको केरल कहा जाने लगा। उसके बाद जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर की बात की जाए तो जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में जिसे पहले मद्रास कहा जाता था, जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद जो है उसको तमिलनाडु कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा? जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद तमिलनाडु कहा जाने लगा। उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर की बात करें तो उन्नीस सौ तिहत्तर तक जो है इस क्षेत्र को मैसूर कहा जाता था और उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद मैसूर वाले क्षेत्र को जो है कर्नाटक कहा जाने लगा, जो मैसूर रियासत जो है टीपू सुल्तान और हैदर अली का जो है साम्राज्य था। उसके बाद बात करें तो नवंबर 1973 में जो है मित्रों, नवंबर 1973 में जो है लकाद्वीप, मिनिकाय तथा अमीन द्वीप ये तीनों जो है सम्मिलित रूप से थे नवंबर 1973 में, लेकिन उसके उपरांत जो है इसको सम्मिलित रूप को जो है लक्षद्वीप नाम दे दिया गया। अब, अब जो है यह लक्षद्वीप के नाम से पुकारा जाता है। उसके बाद बिरानवे, उन्नीस सौ बिरानवे की बात की जाए तो उन्नीस सौ बिरानवे तक जो है सीधा दिल्ली कहा जाता था इसे, लेकिन अब जो है इसे एन सी आर दिल्ली यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन दिल्ली कहा जाता है, यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना है। तो एन सी आर का जो है फुल फॉर्म होता है नेशनल कैपिटल रीजन, ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है। उसके बाद जनवरी 2009, जनवरी 2007 तक जो है मित्रों, जनवरी 2007 तक उत्तराखंड से जो 2000 ईस्वी में उत्तरा, उत्तरा, उत्तरांचल अलग हुआ था, उसको अब जनवरी 2007 के बाद जो है उत्तराखंड कहा जाने लगा, यानी कि उत्तरांचल को अब उत्तराखंड कहा जाता है। उसके बाद अक्टूबर उसके बाद अक्टूबर 2006 में बात करें तो पांडिचेरी का जो है नाम चेंज करके अब पुदुचेरी कर दिया गया। और नवंबर 2011 की बात करें तो नवंबर 2011 में मित्रों ये इसका नवंबर 2011 मित्रों उड़ीस उड़ीसा का नाम चेंज करके अब उड़ीसा कर दिया गया है। तो ये जो है प्रमुख जो है समय उपरांत जो है आज़ादी के उपरांत बहुत सारे क्षेत्रों के नाम परिवर्तन हुए हैं, तो ये भी जो है समय के साथ हुए हैं, तो आपको ये परीक्षा के लिहाज से ध्यान रखने हैं। ठीक है मित्रों, तो आज जो है इस वीडियो में जो है हमने संविधान के प्रथम भाग यानी कि भाग वन, जिसमें संघ और उसके राज्य क्षेत्र शामिल है और जिसमें अनुच्छेद एक से लेकर चार तक के अनुच्छेद शामिल है और उस उन उस सभी को जो है हमने विस्तृत रूप से किया और उसे समझा। तो अगले वीडियो में जो है हम मित्रों भाग दो में बा, की बात करेंगे और भाग दो में जो है नागरिकता का वर्णन किया गया है, सिटीजनशिप का वर्णन किया गया है और कैसे भाग दो में हम लोग जानेंगे कि कैसे किसी हम हम इस देश के वासी हैं तो यहाँ हमारी क्या यानी भूमिका है, क्या नाग क्या हमारी पहचान है नागरिकता, और उसके बाद जो है <clears throat> अब नागरिकता का क्या रोल है, नागरिकता कैसे अर्जन कर सकते हैं, कैसे त्याग सकते हैं, तो ये सारी बातें जो हैं हम लोग अगले भाग में कवर करेंगे यानी कि भाग दो में। और इस भाग दो में जो अनुच्छेद शामिल है वो मित्रों पाँच से ग्यारह तक के अनुच्छेद जो है मित्रों, यानी कि आर्टिकल फाइव से लेकर इलेवन तक के जितने भी अनुच्छेद है ये भाग दो में शामिल है। और भाग दो में जो विषय शामिल है वो नागरिकता शामिल है यानी कि सिटीजनशिप शामिल है। तो ये जो है अगले भाग में कवर किए जाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।